वहीं दूसरी तरफ प्रियंका कॉंग्रेस के लिए उस पत्ते की तरह है जिसको पार्टी ने अब भी छिपा रखा है किया मंत्री मिनिस्टर वगरा का तो अभी भी बहुत स्वक्ष जो है और स्वक्ष चेहरे के साथ साथ स्वक्ष चेहरे की इमेज के साथ साथ एक बहुत सौफ्ट नेचर का भी बना है जो की महिला होने के कारण ये एक नेचुरल इंपक्ट या इफेक्ट तो होता ही है और द प्रियंका गांधी को हमेशा से कॉंग्रेस इंद्रा गांधी की जगा पेश करती रही है। प्रियंका पर दाव खेल चुकी है लेकिन उस दोरान भी कॉंग्रेस की दाल नहीं गली। तो आप 2022 के चुनाव में प्रियंका कितना काम्याब होंगी। पिछली बार जो आई थी आप उसको एक ट्रायल मान लीजे या उतना डेडी केसन नहीं था या समस्या को उतने गंभीर तरीके से ये लोग समझ नहीं पाये थे। लेकिन मुझे ये लगता है कि अबकी बार इनों ने गंभीरता से समस्या को समझा है। इसलिए 6-8 महीने पहले लगातार जो है वहाँ उत्तर प्रदेश में रहते हुए अपना निवास अस्थान वहीं पे शिफ्ट करने का जो प्लान बनाया है। तो लगता है कि कॉंग्रेस को भी गंभीरता समझ में आ गई है कि अगर कॉंग्रेस को रिवाइब करवाना है भारत में तो वह उत्तर प्रदेश से होगा। जनसत में रिवाईब करवाना है तो कॉंग्रेस को सबसे पहले रिवाईब करवाना होगा उत्तर प्रदेश में और उत्तर प्रदेश के लोगों के बीच पकड़ बनाने के लिए जरूरी है कि वहां पे एक कोई कद्दावर नेत्रितु का सहयोग मिले अब ये दाव कितना का होगा ये तो वक्ती बताएगा